तरक महता शो के नट्टु काका का हुआ निधन नानप पाटेकर के क्रंपपी वीर में भी आये थे नजर टारक महता का उल्टाचश्मा में नजर आने वाले नट्टु काका अब नहीं रहे एक्टर घंशेम नायक हो गया निधन वह काफी लंब समय से बिमार चल रहे थे बता दे कि उनकी पहले भी बिमार होने के बाद मौत की खबर सामने आ चुकी है नंटू काका काफी समय से बिमार थे उने कैंसर था वे उल्टा चश्मा के साथ शुरुआत से ही जुड़े थे और नटू काका वाला रोल निभा रहे थे उन्होंने अपनी कौमडी आगा के साथ उनकी बार्णिंग बेहत खास थी उनकी क्यूट समाइल इंग्लिश बोलने का लहजा लोगों को पसंद था उनका जन्म 12 माई 1944 को हुआ था इस समय वे 77 साल के थे काफी लंबे समय से बिमार थे कैंसर से लड़ रहे थे एक्टर की निधन की बात से तारक महता क तीम काफी मायूस है आपको बता दें कि वे टीवी ही नई बलकि फिल्मों में भी आ चुके हैं वे साल 1960 में अशोका की फिल्म मासुम चैल्ट एक्टर के तौर पर नज़र आये थे और इसके बाला वे बेटा तिरंगा आँखे लाडला क्रान टीवी रांदोलन बरसात माफ अब यहां दोस्तों अभी अभी की ब्रेकिंग न्यूस में खबर सामने निकल कर आई है मश्हूर टीवी सीरियल तारक महता का नट्टू काका का लोगप्रियक किरदार निभाने वाले घंचे अमनायक की सरसर साल की उमर में मौत की खबर सामने आई है वे कैंसर के पीडित दोस्तों को पता दें कि चोटे परदे पर सबसे ज्यादा पसंद किया जैने वाले कमेडिक शो तारक महता का उल्टा चश्मा में नट्टू काका का किरदार निभाने वाले अक्टर घंचे आमनायक इन दिनों काफी मुश्किलों से जूज रहे थे पिछले दिनों खबर आ परान थे क्योंकि तस्वीरों में वे काफी कमजोर लगे थे लेकिन आज जो खबर आई है उसमें सभी का दिल तोड़ दिया है क्योंकि नट्टू काका आप इस दुनिया में नहीं रहे दोस्तो नट्टू काका के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी शुदान जली जरूरा पित करें